Hello everyone, welcome to smart study. मेरा नाम है Jyoti और आज का हमारा लेक्चर है Caroline Age the pioneer of classicism. ठीक है, जो क्लासिज्म के फॉलोअर है उनके बारे में हमारा लेक्चर है। दो तीन राइटर हैं हमारे। क्लासिज्म वैसे तो बाद में आता है हमारा अगस्टन एज में, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि क्लासिज्म सिर्फ अगस्टन एज के अचानक आते ही उससे स्टार्ट हुआ है। उससे पहले भी कुछ हमारे छुटपुट एग्जाम्पल मिल जाते हैं जो क्लासिस क्लासिकल राइटर्स को, क्लासिकल ट्रेडिशन को फॉलो कर रहे होते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं क्लासिकल हमारे जो बेन जॉनसन थे वो क्लासिकल राइटर होते हैं, एलिजाबेथन राइटर थे, ठीक है। उसके बाद ये राइटर आते हैं हमारे, दो तीन राइटर हैं। चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। उसके बाद आते हैं हमारे तीन राइटर हैं, Abrahm_Cowley, Denham and Edmund_Waller, ठीक है। ये हमारे राइटर हैं जो क्लासिकल एज के, नहीं क्लासिकल एज नहीं, मतलब पायनियर ऑफ क्लासिज्म। पायनियर क्या, जो अग्रदूत है, मतलब जिन्होंने स्टार्ट किया है क्लासिज्म, क्लासिकल ट्रेडिशन को जिन्होंने फॉलो करना स्टार्ट किया है, वो कौन कौन है? Abrahm_Cowley, जॉन Denham और ये Edmund_Waller, ठीक है। ये तीन राइटर हैं। Abrahm_Cowley को क्या बोला जाता है कई बारी, कई बारी क्या मतलब इनको मोस्टली मेटाफिजिकल पोइट में ऐड कर किया जाता है, ठीक है। और हमारे जो डॉक्टर जॉनसन जिनका वर्क होता है लाइफ्स ऑफ पोइट्स, उन्होंने तो स्टार्ट किया था ना इनको मेटाफिजिकल स्कूल ऑफ पोइट्री बोलना, तो उन्होंने तो Abrahm_Cowley से ही स्टार्ट किया है अपना जो वर्क है, और उनको मेटाफिजिकल पोइट ही बोलता है। तो इनको वहाँ पे भी ऐड कर किया जाता है कई बारी और यहाँ पे भी, ठीक है। तो ये तीन राइटर हैं हमारे पायनियर ऑफ क्लासिज्म। सबसे पहले हम क्लासिकल क्या होता है, ये ये टर्म है क्या, इसका मतलब देखते हैं। The following of ancient Greek and Roman principle and style in art and literature, मतलब जो जो राइटर एंशियंट रोमन और ग्रीक प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे थे अपने राइटिंग्स में, मतलब ये राइटर ऐसे थे जिन्होंने जो ग्रीक और रोमन राइटर्स थे उनके स्टाइल को फॉलो किया, उनका जो राइटिंग स्टाइल है इनको अच्छा लगा और उसके अकॉर्डिंग इन्होंने अपना अपना आर्ट, अपना लिटरेचर उसके अकॉर्डिंग ही क्रिएट किया, ठीक है। यही है मतलब follower of Greek and Roman principle and styles in art and literature, ठीक है। आगे देखते हैं हम बेन जॉनसन, अभी बात की जिसकी हमने, Ben Jonson was the real founder of classical school, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ से ही शुरुआत होती है। हमारे ये राइटर बेन जॉनसन जो एलिजाबेथन एज में आए हैं, उनको कई बार जैकोबियन राइटर भी बोला जाता है, जो उस टाइम पे आए हैं वो भी क्लासिकल राइटर थे हमारे, मतलब वो रोमन और ग्रीक राइटर्स को के प्रिंसिपल और स्टाइल को फॉलो कर रहे थे, वो फाउंडर है क्लासिकल स्कूल के। और जो हमारे जो पायनियर ऑफ क्लासिज्म है वो है कावले, Denham एंड वॉलर।
ठीक है। और these poets are also regarded as link between old and new. क्या है वो? ओल्ड एंड न्यू के बीच में लिंक भी बोला गया है उनको। And also a link between Renaissance and classical age, ठीक है, रेनेसा और क्लासिकल एज के बीच में जो लिंक है ऐसा भी बोला गया है। रेनेसा क्या है हमारी एज? हमारी एज रेनेसा तो लाइक एलिजाबेथन, जैकोबियन, फिर हमारी Caroline Age, इन सबको सब मर्ज कर लेती है। रेनेसा एज में ये सभी इंक्लूड हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद ये सभी फिर हमारी प्यूरिटन एज आएगी, उस प्यूरिटन एज के बाद हमारी जो अगस्टन एज आएगी ना, उसको क्लासिकल एज बोलेंगे हम। तो क्या है ये रेनेसा और जो अगस्टन एज बोलो या उसको क्लासिकल एज बोलो, उनके बीच में लिंक है। कौन है ये तीनों राइटर, ठीक है। They are they are precursor और pioneer of new age of Dryden. हमारे ये उस एज में आएंगे, ड्राइडन और अलेक्जेंडर पोप, जो अगस्टन या क्लासिकल एज में आएंगे। मतलब वो क्या है, they are precursor और pioneer of new age of उनके, मतलब उनके अग्रदूत हैं। इन्होंने इनके इनके राइटिंग स्टाइल से शुरुआत हो जाती है क्लासिकल एज की, ये बोलना चाहते हैं। मतलब एंड किसको डिनोट करते हैं, रेनेसा पीरियड की एंड को डिनोट करते हैं और क्लासिकल एज की शुरुआत को डिनोट करते हैं। मतलब क्वेश्चन नेट में यही बनेगा, मतलब क्लासिकल राइटर कौन से हैं, बस इतना ही, और वर्क पूछ लेंगे। मतलब यहाँ से यही क्रक्स निकलता है। बेन जॉनसन क्या है, हमारे जो फाउंडर हैं, और जो क्लासिकल कौन है, Denham, Waller and Abrahm_Cowley। और इनको याद रख लेना, ये जो लिंक है ये जो मैंने बताया। अब बात करते हैं हम Abrahm_Cowley जो हमारे राइटर हैं। अभी मैंने बताया इनको मेटाफिजिकल पोइट भी बोला जाता है और ये pioneer of classicism वो भी बोले जाते हैं, ठीक है। तो Abrahm_Cowley क्या है हमारे, मेटाफिजिकल पोइट भी बोल सकते हैं उनको, क्लासिकल राइटर भी बोल सकते हैं, मोस्टली मेटाफिजिकल राइटर, ठीक है। डॉक्टर जॉनसन, ठीक है, ये जो हमारे डॉक्टर जॉनसन, सैमुअल जॉनसन है, इनका ये वर्क बार बार रिपीट हो रहा है ना, लाइफ्स ऑफ पोइट्स, ठीक है। It was publish in 1679 से लेके 81, इसके बीच में पब्लिश हुआ है, मतलब ये इसके बीच में इसको क्रिएट किया गया है 1779 से एट्टी एटी, 1779 से 1781 के बीच में इसको पब्लिश किया गया, lives of poets by doctor Samuel Johnson. अब क्या इंपॉर्टेंट है, Abrahm_Cowley की बात हो रही है, हमने डॉक्टर जॉनसन को बीच में ला दिया। क्यों लाया? क्योंकि जो डॉक्टर जॉनसन है, इन्होंने जो टर्म है मेटाफिजिकल पोइट उसको पॉपुलर बनाया था ना, तो उसमें क्या करते हैं, जो इनका ये वर्क होता है, इसमें जो पहला चैप्टर होता है वो Abrahm_Cowley, लाइफ ऑफ कावले, इस नाम से क्या है वो पहला जो चैप्टर आता है लाइफ ऑफ Cowley, इस नाम से स्टार्ट होता है। पहला ही चैप्टर इस राइटर के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। और उसमें क्या बोलते हैं ये, ये बोलते हैं, एक मिनट let me raise, उसमें क्या बोलते हैं Abrahm_Cowley के बारे में, he was the last of metaphysicals and first of moderns, ठीक है। मेटाफिजिकल, अगर मेटाफिजिकल्स राइटर की, की अगर हम एंड करना चाहें तो उनमें सबसे लास्ट होंगे Abrahm_Cowley। वो उस एज को, मतलब उस एज का एंडिंग पॉइंट है और स्टार्टिंग पॉइंट है मॉडर्न एज का, ठीक है। मतलब वो बोलते हैं ऐसा, ठीक है। Abrahm_Cowley उनके बारे में क्या बोलते हैं, he was last of metaphysicals and first of modern. और किस वर्क में, लाइफ ऑफ पोइट्स। अब लाइफ ऑफ पोइट्स में मैंने उस दिन बताया था आपको, एक बायोग्राफिकल क्रिटिसिज्म है ये, मतलब बायोग्राफी है राइटर्स की। और कितने राइटर्स की बायोग्राफी, 52 राइटर्स की बायोग्राफी है, ठीक है। एक मिनट, कितने राइटर की बायोग्राफी है ये, 52 राइटर्स की बायोग्राफी है। डॉक्टर सैमुअल जॉनसन का जो वर्क है 52 राइट, राइटर्स है, ठीक है। अभी हम दोबारा से Abrahm_Cowley पे आते हैं। ये इनके वर्क हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन से कौन से वर्क हैं इनके, Pyramus and Thisbe, Davidi's and drinking, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है Pyramus and Thisbe. Pyramus and Thisbe आपको याद आया, जो हमारे विलियम शेक्सपियर हैं उनका एक वर्क होता है मिडसमर्स नाइट ड्रीम। वहाँ पे जो करेक्टर्स होते हैं ना, फेयरी क्वीन वगैरह, मतलब सबसे पहले तो क्या होता है, एक जो किंग और क्वीन की मैरिज चल रही होती है उसको सेलिब्रेट करने के लिए वो एक्टर्स परफॉर्मेंस कर रहे हैं, मतलब प्रिपरेशन रिहर्सल चल रही है, फिर वहाँ पे फेरीज वगैरह, फेरी वर्ल्ड आ जाता है, तो ऐसे चलती है स्टोरी। तो लास्ट में जो प्ले परफॉर्म कर रहे हैं, जिसको सभी करेक्टर्स बाद में जो एक्टर्स हैं बाद में जो प्ले देखने जाते हैं, उस प्ले का नाम होता है पायरमस एंड थिस्बे, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दूसरा इंपॉर्टेंट क्यों है, it was based on Ovid's Metamorphosis. Ovid कौन है, राइटर है, उनके मेटामॉर्फोसिस पर बेस्ड है। और ओविड्स मेटामॉर्फोसिस क्यों इंपॉर्टेंट है, हमारे जो दोबारा से फिर बात करती हूँ मैं विलियम शेक्सपियर, उनका एक पोइम है वीनस एंड अडोनिस। कौन सा है, वीनस एंड अडोनिस। उनकी पोइम थी ना ये लॉन्गर पोइम, एक रेप ऑफ लुकरी थी और दूसरी थी Venus of, Venus and Adonis. जो वीनस एंड अडोनिस है, see that was also based on Ovid's Metamorphosis, मतलब उसका सोर्स भी यही है। किसका सोर्स, वीनस एंड अडोनिस का। और एक हमारे क्रिस्टोफर मार्वल, मार्लो आते हैं, उनका एक वर्क होता है Hero and Leander, Hero and Leander, जो बाद में कंप्लीटेड बाय चैपमैन। चैपमैन ने उसको कंप्लीट किया था, जो, जो क्रिस्टोफर मार्लो उनको अनफिनिश छोड़ दिया था, मतलब उनकी डेथ हो गई थी, वो कंप्लीट नहीं थी। तो Hero and Leander also based on Ovid's Metamorphosis, ठीक है। क्या कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने, एक तो पायरमस एंड थिस्बे किसका वर्क है, Abrahm_Cowley का, और same play also मतलब जो इसी नाम का जो प्ले है मिडसमर नाइट्स ड्रीम में आता है, और जो ये Pyramus and Thisbe Abrahm_Cowley का जो वर्क है बेस्ड ऑन ओविड्स मेटामॉर्फोसिस, ठीक है, याद रखना ये चार पांच पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर बात करते हैं हम <coughs> sorry Pyramus, Davide's. Davide's it was an unsuccessful religious epic, ठीक है। सबसे पहले इसकी इंपॉर्टेंट डेट है 1656, शायद यही है, हाँ शायद देख लेना आप इसको, मतलब लिख लो आप अपना। 1656 में इसकी पब्लिकेशन है और it was an unsuccessful religious epic, और सब साथ में क्या है, ये अनफिनिश्ड भी है, ठीक है, अनसक्सेसफुल तो है ही है और अनफिनिश्ड है। और ये डेविडीज किसके बारे में बात करें, ये <clears throat> जो सॉरी जो किंग डेविड होते हैं ना, हमारे बाइबल में एक किंग आते हैं डेविड नाम से, उनके ऊपर बेस्ड है, ठीक है। It is written in heroic couplet. ये जो मैं बोल रही हूँ ना वो नोट डाउन कर लेना, मैं यहाँ पे लिख नहीं पाई। क्या क्या, based on the life of King David, और किंग डेविड कौन है, बिब्लिकल करेक्टर है एक, बाइबल में आता है, और written in heroic couplet published in 1656, ठीक है, इतना ही। अभी बात करती हूँ मैं इनका एक वर्क ड्रिंकिंग, ठीक है। इसमें कोटेशंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे पहले दो थे। अभी बात करते हैं ड्रिंकिंग में, बस ये कोटेशन देख लेना आप। ड्रिंकिंग इसमें यही बोल रहा है Abrahm_Cowley, भाई इस संसार में जो कुछ भी है सब ड्रिंक करते हैं, तो मैं क्यों ना ड्रिंक करूं, ठीक है। अर्थ है, प्ला-, प्लांट्स है, सन है, मून है, स्टार्स है, सब कुछ ड्रिंक करते हैं, तो मैं क्यों ना करूं, तो ऐसे बात कर रहे हैं। तो इसकी कोटेशन जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, nothing in nature sober found but an eternal health goes round, fill up the bowl then fill it high, I will all the glasses therefore why, should every creature drink but I, why man और मॉर्टल्स टेल मी वाई। मतलब सब कुछ ड्रिंक करते हैं, मतलब हर क्रिएचर यहाँ पे ड्रिंक कर रहा है तो मैं क्यों ना करूँ, ठीक है। इसको याद रख लेना, nothing in nature sober found, ठीक है। अभी बात करते हैं इनका एक, एक और इम्पोर्टेंट चीज़ रहती है जो ओड्स, जो ये Pindaric ode है ना, ये एक टाइप ऑफ ओड्स है Pindaric ode, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है Abrahm_Cowley ने। उसको डिस्कस करने से पहले मैं बात करूंगी ओड होता क्या है, ठीक है। ये ओड जो है ये है क्या, ओड का जो Pindaric ode मैंने जो बोला है वो टाइप है ओड का। सबसे पहले मैं वो ओड की बात करती हूँ।
An ode is a poem praising and glorifying a person, place और थिंग। मतलब ओड क्या होती है? एक प्रेजिंग पोइम होती है। ग्लोरीफाइंग ए पर्सन मतलब एक प्रेजिंग पोइम होती है जिसमें प्रशंसा की जाती है या तो किसी पर्सन की या प्लेस की या थिंग की। मतलब एक प्रेज करने के लिए, किसी चीज़ की प्रशंसा करने के लिए ओड का यूज किया जाता है। और ओड क्या है? एक पोइम है, टाइप ऑफ पोइम है। कैसी पोइम है? प्रेजिंग पोइम। लाइक एलिजी, वो भी तो टाइप ऑफ पोइम है। उसमें क्या होता है? अपने लॉस को आ, मतलब सिंग करता है वहाँ पे, या फिर किसी की डेथ को सेलिब्रेट, सेलिब्रेट तो क्या करना, मतलब किसी की डेथ हो गई है उसके बारे में बोल रहा है, ठीक है। और ये ओड भी टाइप ऑफ पोइम है, वो किस, वो अपने लॉस के बारे में, मतलब क्या मेरा लॉस हुआ है, मेरा फ्रेंड चला गया है, या फिर कुछ और, या लाइक कंट्री चर्च यार्ड, वहाँ पे कंट्री के मतलब जो कंट्री साइड है, जो रूरल बैकग्राउंड है, उसके लॉस के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, किसी लॉस के बारे में बात कर रहे होते हैं। और, और ओड में क्या प्रेजिंग पोइम है, ये किसी की प्रशंसा करने होते हैं, वो कोई चीज़ भी हो सकती है, वो कोई जगह भी हो सकती है, और एक पर्सन भी हो सकता है, ठीक है, किस कुछ भी हो सकता है। अगर दूसरे शब्दों में मैं बोलूँ, it is a, it pays respect to a person और थिंग, मतलब ये रिस्पेक्ट देती है किसी पर्सन या थिंग को, मतलब किसी पर्सन और थिंग को रिस्पेक्ट देने के लिए इस पोइम को, इस पोइम का प्रयोग किया जाता है राइटर के द्वारा, ठीक है। ओड्स कम, इसके ओरिजिन कहाँ से है? एक ग्रीक ओरिजिन है, कहाँ से? ओड से। इसका मतलब क्या है? मतलब एक ग्रीन वर्ड है ओड, उसका वो दोबारा से, जो ओड, जो हमारी पोइम है, जो ओड, उसका ओरिजिन कहाँ से है? ग्रीक वर्ड ओड से। और ओड्स का मतलब क्या है? ओ या ओ I D E, ओइड का मतलब क्या है? टू सिंग और चैंट, मतलब गाना। ओइड का मतलब क्या है? गाना, ठीक है, क्लियर। अभी बात करते हैं हम टाइप्स ऑफ ओड्स, ठीक है। तीन ओड्स तीन टाइप से होती हैं, Pindaric ode, होरेसन ओड और इरेगुलर ओड, ठीक है। जो हमारी जो Pindaric ode है, वो जो हमारा राइटर चला हुआ है ना अभी, Abrahm_Cowley, उन्होंने फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया है इन English Literature, ठीक है, याद रखना ये पॉइंट। किसने इंट्रोड्यूस किया? Abrahm_Cowley ने। क्या? Pindaric odes. क्या होता है ये? इसमें क्या होता है? तीन स्टैंजा होते हैं, one of which differ from other two, मतलब एक दूसरे से डेफर करते हैं, एक दूसरे से अलग होते हैं। होरेसन ओड क्या होता है? Contains only one type of stanza, इसमें एक टाइप का स्टेंजा होता है। इरेगुलर, इसमें कोई पैटर्न ही नहीं होता, ठीक है, इरेगुलर ओड में कोई पैटर्न नहीं होता। होरेसन ओड ये इसमें एक स्टेंजा होता है और Pindaric ode में थ्री स्टेंजा होते हैं, और वो, वो कौन से होते हैं उसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करूँ मैं, Pindaric ode थोड़ी फॉर्मल होती है, ठीक है, ये फॉर्मल होती है, लेकिन होरेशन ओड ये फॉर्मल नहीं होती, ठीक है। और Pindaric ode के बारे में, हाँ, इसका ये एक ग्रीक राइटर है पिंडार, उनका स्टाइल है ये, ठीक है, उनके स्टाइल को फॉलो कर रहे हैं हमारे Abrahm_Cowley और फिर इंग्लिश में इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। Pindaric ode किसके नाम पे आई है? Greek writer Pindar. Horatian ode ये मैंने शायद करवाया है Abrahm_Cowley में, होरेशन ओड, हाँ हाँ, क्रॉमवेल्स रिटर्न फ्रॉम आयरलैंड, वहाँ पे होरेशन ओड है वो Abrahm_Cowley की, Abrahm_Cowley नहीं, एंड्रू मॉरवेल की होरेशन ओड, ठीक है। और Pindaric ode हमारे Abrahm_Cowley से जुड़ी हुई है, होरेशन ओड एंड्रू मॉरवेल, सॉरी। जो होरेसन किसके नाम के ऊपर आई है, जो ये भी एक ग्रीक राइटर होते हैं हमारे होरेशियो, उनके नाम पे आई है, ठीक है। जो तीन स्टैंजा है Pindaric ode में वो देख लेते हैं हम। ये हमारे थ्री स्टैंजा, सिर्फ टाइटल याद रखना है इनका, ज़्यादा डीपली मत जाना, मैंने लिख दिया है, आप देख लेना इसको, ठीक है। सबसे पहला इसमें पहला स्टैंजा क्या होता है, स्टोपी, दूसरा एंटीस्टोपी और तीसरा अपोड, ठीक है। ये ओपनिंग, ये ओपनिंग स्टैंजा होता है, ये मिडिल स्टैंजा होता है, ये लास्ट स्टैंजा होता है। इतना ही याद रख लेना, अगर पढ़ना है तो पढ़ लेना आप यहाँ से, ठीक है। यहाँ से इतना ही। अभी बात करते हैं दूसरे वर्क उनके। हमने क्या क्या कर लिया है, हमने किया था Pyramus and Thisbe, Davidi's drinking, और फिर आता है हमारा एपिक्योर और विस, इनका भी सिर्फ एक मिनट, सॉरी, हाँ, एपिक्योर और विस, ये दो और पोइम्स हैं इनकी। इसमें भी ये सिर्फ ये कोटेशन इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई पढ़ना नहीं है, बस जो मैं बोल रही हूँ इतना ही करना है। एपिक्योर में क्या बोलता है वो, he says it is no use showering flowers, wines and precious ointment on the monument of dead, he would have all these now while he is still alive. मतलब क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे जो राइटर बोल रहा है कि किसी की डेथ के बाद उसकी कब्र पे जाकर, उसके स्टोन पे जाकर वहाँ पे फूल चढ़ाना या फिर वाइन, मतलब वाइन जो एक टाइप ऑफ ड्रिंक होती है उसको समर्पित करना, इसका कोई मायने नहीं रखता। या प्रीसियस ऑइंटमेंट उनको वहाँ पे समर्पित करना कोई मायने नहीं रखता। जब इंसान की डेथ होने के बाद वो उसका क्या यूज़ कर पाएगा, जब वो जीवित है उसको तभी ये चीज़ें प्रोवाइड की जाए, उसको मतलब उसकी तभी इतनी हेल्प की जाए, मतलब या फिर उसकी इतनी केयर की जाए, ना कि डेथ के बाद सहानुभूति दिखाओ, ठीक है। तो यही बोल रहा है, ये कोटेशन आप याद कर लेना। Crown me with roses while I live, मतलब मेरे को जो रोज़ आप समर्पित डेथ के बाद करना चाहते हो वो रोज़ मुझे अभी दो, वो फैसिलिटी, वो रिस्पेक्ट मुझे अब दो, ना कि मेरी डेथ के बाद। Now your wines ointment give after death, I nothing crave, let me alive my pleasure have, all are stoic in the grave. Very important line, all are stoic in the grave. कुछ एक मिनट पहले मैं मीनिंग बता देती हूँ। ऑल आर स्टोइक मतलब ग्रेव में इनका कोई मतलब नहीं रह जाता, कोई मायने ही नहीं रखती ये चीज़ें ग्रेव मतलब कब्र में। कुछ एक चीज़ हमारी एंड्रयू मोरवेल में की थी ना उन्होंने, वो बोलता है grave is a fine and इस टाइप से वो बोलता है ग्रेव के बारे में लाइन, कुछ वहाँ से लग रहा है ना थोड़ा कनेक्शन, तो ऐसे याद कर लेना। जो प्राइवेट और फाइन प्लेस बोलता है मतलब शांतिपूर्ण जगह कौन बोलते हैं हमारे ग्रेव को, एंड्रयू मोरवेल। और ये क्या बोलते हैं, मतलब वो all, all are grave in, all are stoic in grave, grave में ये कोई चीज़ें मायने नहीं रखता, मतलब नीरस हैं ये चीज़ें ग्रेव में। ऐसे कंपैरिजन कर लेना, Abrahm_Cowley किस वर्क में बोलता है ग्रेव के बारे में और Andrew Morvell to his co-mistress में बोल रहे हैं ये बातें। कहाँ से स्टार्ट होती है, crown me with roses, Epicure, Epicure poem है। एपिक्योर का मतलब होता है आ, मतलब जो इंसान प्लीजर को ही अपना मेन एम माने, ठीक है, मतलब आ, कुछ वो आ, खान एक टाइप से इसको ये भी बोल सकते हैं, खाने पीने में व्यस्त रहने वाला इंसान, उसको ही मतलब स्वाद, मतलब क्या एपिक्योर यही होता है जो जिनका अल्टीमेट एम लाइफ का प्लेजर होता है, या फिर खाने पीने का शौकीन, इस टाइप से एपिक्योर का मतलब होता है ये। विश, अभी बात करते हैं विश। इसमें क्या बोलता है, he seeks the sol, he seeks the solitude of woods and field, ये फील्ड है, यहाँ पे फील्ड कर लेना, away from the buzzing crowd of the city, ये सिटी है, ये वी है ना, इसकी जगह सिटी कर लेना। इसमें बोलता है, उसकी विश है, पोइट जो पोइट है हमारे, वो बोलता है मुझे ना जो वुड्स क्या बोलता है वो जंगल, जंगल का जो सॉलिट्यूड है, अकेलापन है, वो मुझे अच्छा लगता है और मैं वहाँ जाना चाहता हूँ। ये जो बजिंग क्राउड है, जो यहाँ पे क्राउड की जो, जो शोर है, नॉइसी क्राउड है, इस, इसको छोड़कर मैं जो जंगल में एकांत जीवन व्यतीत करना चाहता हूँ। लेकिन फिर क्या बोलता है, मुझे डर ये है कि मैं वहाँ पे जाऊँगा, मैं जैसे ही वहाँ पे अपना जीवन अच्छे से व्यतीत कर रहा हूँ, लोग मुझे जेलसी फील करेंगे और वहाँ आएँगे मुझे देखने के लिए, वो सोचेंगे ये इतना खुश क्यों है, तो हम भी यहीं पे रहने लगते हैं, और वो उसको भी सिटी बना देंगे बाद में। ऐसे बात करता है यहाँ पे ये। विश क्या है उसकी, मतलब वो अकेलापन, मतलब शांति, अके, अपनी कंपनी एंजॉय करना चाहता है, अकेला रहना चाहता है, क्राउड से दूर, नॉइसी क्राउड से दूर। तो क्या है कोटेशन इसकी, याद रखना, I should have then this only fear, sorry, I should have then this only fear, lest man when they my pleasure see, should hither throng to live like me and so make a city here. ठीक है, याद कर लेना इसको, ऐसे ऐसे ही वो बोल रहा है, वो जब मुझे देखेंगे, मेरी हैप्पीनेस को, मेरी खुशी को देखेंगे, वो भी यहाँ पे रहने के लिए उत्साहित होंगे और यहाँ पे भी सिटी क्रिएट कर देंगे, वही क्राउड हो जाएगा।
ठीक है, ड्रिंकिंग एपिक्योर एंड विश, ये जो इसकी पोइम है छोटी सी और तीन कोटेशन है, याद रख लेना। अभी बात करते हैं हम जो हमारे जॉन ड्राइडन होते हैं वो क्या बोलते हैं इनके बारे में। वो बोलते हैं वो एक ग्रेट पोइट तो हो सकते हैं लेकिन एक ग्रेट राइटर नहीं हो सकते, ये बोलते हैं। कौन बोलते हैं? जॉन ड्राइडन Abrahm_Cowley के बारे में। अभी बात करते हैं हम जॉन Denham. कौन है ये? Denham. पोप क्या बोलते हैं? पोप बोलते हैं <clears throat> मतलब वो सेंग करते हैं, मतलब प्रेज करते हैं। Pope praise Denham strength, Denham में की जो स्ट्रेंथ है उसको प्रेज करते हैं, और Edmund_Waller जो अभी करेंगे राइटर उसकी स्वीटनेस को प्रेज कर रहे हैं। कौन? Alexander Pope. इनका एकमात्र वर्क है Copper's_Hill, मतलब वर्क तो है लेकिन नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से है Copper's_Hill जो इंपॉर्टेंट है हमारा, published in 1642। Description of an place near Thames, मतलब इसमें क्या है, एक प्लेस का को प्रेज कर रहे हैं, मतलब उसका डिस्क्रिप्शन दिया है। थेम्स जो एक सेक्रेड रिवर है, जो लंदन में है, लंदन में है मतलब इंग्लैंड में है, सॉरी इंग्लैंड में थेम्स एक पवित्र नदी है हमारी गंगा की तरह, तो उसके पास एक प्लेस है, उसकी प्रेज, उसके बारे में उसका डिस्क्रिप्शन दे, दे रहे हैं, और उसका डिस्क्रिप्शन देते हुए ये कोटेशन आती है, इसको याद कर लेना। ये बोलते हैं थेम्स के बारे में, ओ could I flow like thee, मतलब थेम्स के बारे में बोल रहे हैं, क्या मैं उसकी तरह बह सकता हूँ। And make thy stream, stream क्या होता है, उसकी जो पानी जो चल रहा होता है ना नदी में, वो स्ट्रीम होती है, पानी की जो मतलब नदी में पानी चल रहा है उसको स्ट्रीम बोलते हैं। माई ग्रेट एग्जाम्पल, क्या मैं उसको अपने, उसकी जो स्ट्रीम है उसको अपना एग्जाम्पल बना सकता हूँ, ऐसी बात करता है, थेम्स के बारे में बात कर रहा है। ये इट इज़ माई थीम, और मैं इसको क्या थीम बना लूँ। Thou deep yet clear, thou gentle yet not dull, strong without rage, without flowering full. ठीक है, ओ could I flow like thee, ये पहली लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना, सब कुछ भूल जाना लेकिन ये पहली लाइन को मत भूलना। Copper's_Hill written by Denham, description of a place near Thames, और ये लाइन। थेम्स के बारे में एक और राइटर ने बात की है हमारे, ठीक है, अगर आपको याद है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, ठीक है। चलिए अभी बात करते हैं हम Edmund_Waller। He was other pioneer of classicism, मतलब उसके ही पायनियर, पायनियर हैं। Edmund_Waller was a writer of occasional poem, ठीक है, ओकेशनल, ओकेशनल वर्सेस के राइटर हैं। इनके तीन वर्क हैं, ये लव पोइम्स हैं तीनों, on a girdle, love go lovely rose, old age. कौन से कौन से वर्क हैं? On a girdle, second is go lovely, go lovely rose, third is old age, ठीक है। और जो ये कोटेशन है वो है हमारी ओल्ड एज से।
इसको भी एज इट इज़ याद कर लेना, वही लास्ट लास्ट लाइन याद कर लेना और फर्स्ट लाइन, जितना समझ आए उतना याद कर लेना। The soul's dark cottage battered and decayed lets in new light through chinks that time hath made. Stronger by weakness wiser men become as they draw near to their eternal become. Leaving the old both world at once they view that stand upon the threshold of new. ठीक है, एज इट इज याद कर लेना इसको। और कहाँ से है ये? ओल्ड एज से। Edmund_Waller के बारे में इतना ही। वो क्लासेस मतलब जो हमारे Abrahm_Cowley का तो काफ़ी वर्क्स आ गए हैं हमारे, वो याद करने हैं। जो हमारे Denham है और Edmund_Waller है, Denham का एक वर्क है Copper's_Hill, और Edmund_Waller के तीन लव पोइम्स हैं और उसकी कोटेशन है। आज का लेक्चर हम यहीं पे एंड करेंगे। कल से मैं प्यूरिटन एज स्टार्ट करूँगी, ठीक है। यहाँ पे Caroline Age हमारी एंड होती है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you, thank you for your precious time.